My dear friend, आज मैं जीके जीएस सीरीज के प्रैक्टिस सेट फाइव के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि मैं प्रत्येक दिन सौ चुनिंदा क्वेश्चंस को आपके सामने पेश करता हूँ तथा उसका एक्सप्लेनेशन भी देता हूँ, और ये क्वेश्चंस आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इम्पोर्टेंट होते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। निम्न में से किसके बारे में कहा जाता है कि उसने दिल्ली के सात सुल्तानों का शासनकाल देखा? आपका ऑप्शन है ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, निजामुद्दीन औलिया, बाबा फरीद, सलीम चिश्ती। आपका सही आंसर होगा निजामुद्दीन औलिया। इनके बारे में कहा जाता है कि इन्होंने दिल्ली के सात सुल्तानों का शासनकाल देखा था। और निजामुद्दीन औलिया जो थे ये हमारे बहुत ही उर्दू के बहुत बड़े पोएट अमीर खुसरो के गुरु भी थे, निजामुद्दीन औलिया। मंदिर निर्माण की किस शैली को चालुक्य शैली के उपनाम से जाना जाता है? मंदिर निर्माण की तीन शैली मेनली फेमस है, जिसमें से नागर शैली, द्रविड़ शैली, बेसर शैली और ये गंधार शैली जो पुराने काल में फेमस था। ये चार शैलियाँ हैं। नागर शैली मुख्यतः उत्तर भारत में मंदिर निर्माण के लिए यूज किया जाता है। द्रविड़ शैली दक्षिण भारत में उपयोग किया जाता है। उसी तरह आपको यहाँ पे बताना है कि किस शैली को चालुक्य शैली के उपनाम से जाना जाता है, मतलब किस शैली को चालुक्य शैली भी कहा जाता है। चालुक्य जो दक्षिण भारत का राजवंश था उसके नाम पे चालुक्य शैली रखा गया, तो आपको यहाँ पे आंसर देना है। आपका सही आंसर होगा बेसर शैली को चालुक्य शैली के उपनाम से जाना जाता था। निम्न में से कौन सी घटना सबसे अंत में हुई? आपको हर एक घटनाएं दी गई है। इस तरह के क्वेश्चंस तो पीसीएस के एग्जाम में अवश्य ही पूछे जाते हैं। तो ये चार घटनाएं दी गई, कांग्रेस की स्थापना, स्वदेशी आंदोलन, अगस्त घोषणा और सूरत विभाजन। इसमें से आपसे पूछा जा रहा है कि कौन सी घटना जो है सबसे लास्ट में हुई है। आपका सही आंसर होगा अगस्त घोषणा सबसे लास्ट में हुई है। कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी ईस्वी में हुई, स्वदेशी आंदोलन उन्नीस सौ पाँच ईस्वी में हुआ, सूरत विभाजन उन्नीस सौ सात ईस्वी में हुआ। इस तरह से सारी घटनाएं पहले हुई है, लेकिन अगस्त घोषणा जो है वो सबसे लास्ट में हुआ था। निम्न में से चर्चा में रहा बेरूत शहर स्थित है। बेरूत शहर में जो एक विस्फोट हुआ था वह शहर किस देश में स्थित है? तो ये जॉर्डन, तुर्की, मलेशिया, लेबनान। आपको सही आंसर चूज करना है।
आपका सही आंसर होगा लेबनान। यह शहर लेबनान में स्थित है। हड़प्पा संस्कृति की मुहरों पर सर्वाधिक अंकित पशु कौन सा है? आपको इसका आंसर देना है कि हड़प्पा के जो मुहर होते थे और वो किस चीज़ से बने होते, कभी-कभी ये भी पूछा जाता है। तो सिंधु घाटी सभ्यता के जो मुहर होते थे वो सेल खड़ी से बने होते थे। तो वो जो भी मुहर होते थे उसमें जो अ, अ, पशु अंकित होते थे वो कौन थे? बैल, गाय, एक श्रृंगी, इनमें से कोई नहीं। आपका सही आंसर होगा एक श्रृंगी, ए हॉर्न, जो एक श्रृंगी होते थे उनकी ही पिक्चर मोहरों पे होती थी। जुते हुए खेत के साक्ष्य किस स्थल से प्राप्त होते हैं? हड़प्पा के डिफरेंट स्थल हैं, उसमें से किससे जुते हुए खेत के साक्ष्य प्राप्त होते हैं? हड़प्पा से, कालीबंगन से, सुतकोंडदा से, इनमें से कोई नहीं। जुते हुए खेत के साक्ष्य। आपका सही आंसर होगा कालीबंगा से। कालीबंगा से जो जुते हुए खेत के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। ईरान की सीमा के निकट स्थित हड़प्पाकालीन स्थल कौन सा था? हड़प्पाकालीन स्थल जो ईरान की सीमा से सटा हुआ था उसका नाम क्या था? लोथल, दैमाबाद, सुतकोंडदा, कालीबंगा। आपका सही आंसर होगा सुतकोंडदा। ये जो जगह था ये आधुनिक ईरान से सटा हुआ हड़प्पाकालीन स्थल था। मैक्स मूलर के अनुसार आर्यों का मूल निवास स्थान क्या था? मैक्स मूलर ये इतिहासकार थे, इनके अनुसार आर्यों का मूल स्थान क्या था? अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, मध्य एशिया, इनमें से कोई नहीं। आर्यों के बारे में डिफरेंट थ्योरी चलती है। कुछ कहते हैं ये मध्य एशिया से आए थे, कुछ का कहना है अफ्रीका से आए थे। इस तरह से अलग-अलग लोगों का अलग-अलग कहना है। यहाँ आपसे पूछा गया है कि मैक्स मूलर के अनुसार आर्य कहाँ के मूल निवासी थे? आपका सही आंसर होगा मध्य एशिया। मैक्स मूलर ने कहा था कि आर्य मध्य एशिया से भारत आए थे। महाभारत के किस पर्व में लिंग पूजा का उल्लेख मिलता है? मैं आपको बता दूं, महाभारत जो है वो पूरा डिफरेंट पर्व, जैसे चैप्टर बोलते हैं ना, उस तरह से डिफरेंट पर्व में, इकाई में बटा हुआ है। तो आपसे यही पूछा गया है कि किस पर्व में लिंग पूजा, शिवलिंग जो भगवान शिव होते हैं उनकी पूजा का उल्लेख मिलता है। द्रोणाचार्य पर्व, पांडु पर्व, भीष्म पर्व, इनमें से कोई नहीं।
आपका सही आंसर होगा भीष्म पर्व में लिंग पूजा का उल्लेख मिलता है। त्रिमूर्ति की संकल्पना किस काल में प्रतिपादित हुई? त्रिमूर्ति ब्रह्मा विष्णु महेश, ये जो त्रिमूर्ति के रूप में है, इनकी संकल्पना किस काल में प्रारंभ प्रतिपादित हुई? मौर्य काल में, गुप्त काल में, हड़प्पा काल में, वैदिक काल में। आपका सही आंसर होगा गुप्त काल में त्रिमूर्ति की संरचना प्रतिपादित हुई। जैन धर्म के बाईसवें तीर्थंकर कौन हैं? महावीर स्वामी, पार्श्वनाथ, अरिष्टनेमी, इनमें से कोई नहीं। आपका सही आंसर होगा अरिष्टनेमी। ये जैन धर्म के बाईसवें तीर्थंकर माने जाते हैं। वहीं पे चौबीसवें तीर्थंकर के रूप में भगवान महावीर को माना, भगवान महावीर स्वामी को माना जाता है। और आदिनाथ या पहले जो थे ऋषभदेव, उन्हें जैन धर्म का संस्थापक माना जाता है और वो पहले तीर्थंकर थे। मंत्रिमंडल शब्द का उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है? मंत्रिमंडल शब्द का उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है? अनुच्छेद 74, अनुच्छेद 352, अनुच्छेद 75, इनमें से कोई नहीं। आपका सही आंसर होगा अनुच्छेद 352 में, आर्टिकल 352 में मंत्रिमंडल शब्द का उल्लेख किया गया है। कौन सा संविधान संशोधन पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित है? सो कौन सा संविधान संशोधन पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित है? जो त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था होता है उसे संबंधित है। तिहत्तरवां संविधान संशोधन, पचहत्तरवां संविधान संशोधन, एका नाइन्टी वन संविधान संशोधन, इनमें से कोई नहीं। आपका सही आंसर होगा तिहत्तरवां संविधान संशोधन जो है वो पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित है। लिक्विड पेपर का आविष्कार किसने किया था? टॉम कूपर ने, बेसी स्मिथ ने, ग्रेगे चार्ल्स ने, इनमें से कोई नहीं। आपको इसका सही आंसर देना है, ये एग्जाम के पूछे हुए क्वेश्चन हैं। लिक्विड पेपर का आविष्कार किसने किया था?
आविष्कार एवं आविष्कारक से एक न एक क्वेश्चन एग्जाम में आ ही जाते हैं। तो आपका सही आंसर होगा बेसी निस्मिथ ने लिक्विड पेपर का आविष्कार किया था। हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ? एक हल्का सा क्वेश्चन आपके लिए। 1574, 1575, 1576 और 1577 ईस्वी में। आपका सही आंसर होगा 1576 ईस्वी में महाराणा प्रताप और अकबर के बीच हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था। इस युद्ध में वैसे तो महाराणा प्रताप की हार ही हुई, लेकिन उन्होंने अपनी शक्ति का प्रदर्शन किया, उन्होंने गुरिल्ला युद्ध किया। जब तक उनका प्राण रहा तब तक वो लड़ाई लड़ते रहे। चंद्रबरदाई ने किस ग्रंथ की रचना की थी? पृथ्वीराज, पृथ्वीराज रासो, चंद्रवरदाई रासो, इनमें से कोई नहीं। आपका सही आंसर होगा पृथ्वीराज रासो। चंद्रवरदाई जो थे वो पृथ्वीराज चौहान के कवि थे और पृथ्वीराज चौहान और चंद्र मोहम्मद गोरी के बीच में जो युद्ध हुए, तराइन का प्रथम युद्ध 1191 में हुआ था। तो इसमें पहले हार होती है किसकी? मोहम्मद गोरी की हार होती है। बाद में फिर मोहम्मद गोरी आक्रमण करता है और पृथ्वीराज चौहान की हार होती है। ये एक कहानी भी है चंद्रवरदाई की कि जब बंदी बना लिए जाते हैं राजा पृथ्वीराज चौहान, जब बंदी बना लिए जाते हैं तब तो चंद्रबरदाई मोहम्मद गोरी से पृथ्वीराज चौहान को छुड़ाता है और उसकी मृत्यु का कारण भी चंद्रवरदाई ही बनता है। अपने की कविता के कारण चंद्रवरदाई इन्हें बताता है पृथ्वीराज चौहान को कि किस जगह पे सुल्तान बैठा हुआ है। और पृथ्वीराज चौहान जो थे वो शब्दवेदी बाण चलाना जानते थे और उसके अनुसार उसने पृथ्वी मोहम्मद गोरी की हत्या की थी पृथ्वीराज चौहान ने। तो ये कहानी पूरी है। तो इसी में कहा गया है चंद्रवरदाई ने किस ग्रंथ की रचना की थी? पृथ्वीराज रासो की रचना किया था। आंध्र प्रदेश राज्य की राजभाषा कौन सी है? हिंदी, तमिल, तेलुगु, मलयालम।
आपका सही आंसर होगा तेलुगु। मैं आपको बता दूं, हिंदी उत्तर भारत में बोले जाते हैं, तमिल, तेलुगु और मलयालम ये दक्षिण भारत में बोले जाते हैं। तेलुगु आंध्र प्रदेश और तेलंगाना की भाषा है, तमिल तमिलनाडु की भाषा है, मलयालम मलयालम जो है वो केरल की भाषा है और कन्नड़ कर्नाटका की भाषा है। ये सारे जो भी साउथ इंडियन है ना, ये सारे द्रविड़ से, द्रविड़ भाषा से निकल के आए हैं और ये आपस में मिलते हैं, परंतु ये हिंदी भाषा से बिल्कुल भी मैच नहीं करते हैं। तो चार भाषाएं मैंने बताया दक्षिण भारत का, तमिल, तेलुगु, मलयालम और कन्नड़। पीयूष ग्रंथि शरीर में कहाँ स्थित होती है? गर्दन में, मस्तिष्क में, पैरों में, इनमें से कोई नहीं। पिट्यूटरी ग्लैंड कहाँ पे होता है? इसे ही मास्टर ग्रंथि के नाम से भी जाना जाता है। आपका सही आंसर होगा मस्तिष्क में। पीयूष ग्रंथि मानव के मस्तिष्क में स्थित होता है और इसकी संरचना मटर के आकार की ही होती है। पावो क्रिस्टेटस किसका वैज्ञानिक नाम है? मयूर का, बाघ का, हाथी का, इनमें से कोई नहीं। आपका सही आंसर होगा मयूर का। पीकॉक जो हमारा राष्ट्रीय पक्षी है उसकी ही वैज्ञानिक नाम जो होता है वो पावो क्रिस्टेटस कहा जाता है। गुरुत्वाकर्षण नियम के आविष्कारक कौन थे? केपलर, न्यूटन, गैलीलियो, इनमें से कोई नहीं। गुरुत्वाकर्षण नियम के आविष्कारक न्यूटन को माना जाता है। भारत के दक्षिण में कौन सा महासागर है? प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर, आर्कटिक महासागर। हिंद महासागर जो है वो भारत के दक्षिण में है और हिंद महासागर का नाम इंग्लिश में इसे इंडियन ओशन कहते हैं, हिंदी में हिंद ओशन हिंद महासागर कहते हैं और इसका नाम जो है ये इंडियन सब कॉन्टिनेंट के ही नाम पर इसका नाम इंडियन ओशन रखा गया था। डेसिबल किसे मापने के लिए प्रयोग में लाया जाता है? खून में हीमोग्लोबिन, पेशाब में शक्कर और वातावरण में ध्वनि या वायु में कण की उपस्थिति को मापने के लिए किया जाता है। आपको सही आंसर देना है।
आपका सही आंसर होगा वातावरण में ध्वनि को मापने के लिए, ध्वनि की तीव्रता को मापने के लिए डेसिबल का उपयोग किया जाता है। समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या क्या होती है? देखिए वक्रता त्रिज्या होती क्या है पहले आपको मैं ये समझा देता हूँ। जो भी चीज़ अगर वक्र होता है, अगर वो टेढ़ा गोल आकृति का होता है तो उसकी कुछ वक्रता त्रिज्या होती है। जैसे कि आप अगर अवतल दर्पण को देखें या फिर आप उत्तल दर्पण को देखें तो वो एक का तल धंसा हुआ होता है, एक का उठा हुआ होता है। उत्तल का तल उठा हुआ होता है और अवतल का तल जो होता है वो धंसा हुआ होता है। तो इस तरह की जो भी संरचनाएं होती है, जो गोल हो, स्फेरिकल हो, उसमें वक्रता त्रिज्या होती है। आपको यहाँ पे बताना है समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या क्या होती है, प्लेन मिरर की वक्रता त्रिज्या या वक्रता क्या होती है। शून्य, एक, अनंत, एक और अनंत के बीच। आपका सही आंसर होगा अनंत, क्योंकि इसमें कोई कर्व है ही नहीं। जब समतल दर्पण जो आईना आपके सामने रखा रहता है उसमें कोई कर्व आपको दिखाई देता है क्या उस दर्पण में? नहीं, वो प्लेन मिरर होता है और प्लेन मिरर का जो वक्रता त्रिज्या होता है वो अनंत होता है। प्रत्यावर्ती विद्युत धारा को दिष्ट धारा में परिवर्तित किया जाता है, किसके द्वारा परिवर्तित किया जाता है? डायनेमो के द्वारा, मोटर के द्वारा, ट्रांसफार्मर के द्वारा, रेक्टिफायर के द्वारा। आपका सही आंसर होगा रेक्टिफायर के द्वारा। मैं यहाँ पे बता दूं मोटर का कार्य क्या होता है, इलेक्ट्रिक ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करना। देखिए ये क्वेश्चन में बच्चे बहुत कंफ्यूज करते हैं, शायद आप भी कर रहे होंगे, इसलिए मैं क्लियर कर दे रहा हूँ। तो मोटर का कार्य होता है इलेक्ट्रिक ऊर्जा, क्योंकि आप मोटर जब भी चालू करते हैं तो पहले स्विच देते हैं, इसका मतलब उसमें इलेक्ट्रिक ऊर्जा देते हैं और वो यांत्रिक ऊर्जा में कन्वर्ट, कन्वर्ट करता है। डायनेमो का कार्य होता है कि वो डायनेमो से विद्युत उत्पन्न किया जाता है, तो जो भी डायनेमो होता है उसका कार्य होता है कि वो या, यांत्रिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। ट्रांसफार्मर का कार्य होता है कि step up and step down, दो तरह का ट्रांसफार्मर होता है। ये जो आपका प्रत्यावर्ती धारा होता है, जो एसी करंट आपके घरों तक आता है, उसके वोल्टेज को कम और ज़्यादा करने के लिए ट्रांसफार्मर का उपयोग किया जाता है। ट्रांसफार्मर नाम से ही क्लियर है, ये प्रत्यावर्ती धारा को ट्रांसफॉर्म करता है। और रेक्टिफायर, रेक्टिफायर का उपयोग जब प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में, जब एसी को डीसी में कन्वर्ट करना रहता है तब रेक्टिफायर का उपयोग किया जाता है। अगर एसी को एसी में ही कम और ज़्यादा वोल्टेज करना है तो फिर हम ट्रांसफार्मर का उपयोग करेंगे। उम्मीद करता हूँ आपको ये सारी बातें क्लियर हो गई होगी। एक कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत क्या होता है? जो भी आर्टिफिशियल सैटेलाइट हम लोग भेजते हैं उसमें एनर्जी का स्रोत क्या होता है? सौर सेल, लघु नाभिकीय रिएक्टर, डायनेमो, थर्मोपाइल। आपका सही आंसर होगा सौर सेल, क्योंकि जो भी जब वो अंतरिक्ष की तरफ कोई भी सैटेलाइट बढ़ता है तो वहाँ पे कुछ भी काम नहीं करता है, सिर्फ और सिर्फ सन के एनर्जी के अलावा। तो जब सन की एनर्जी ही रहती है तो हम सौर प्लेट का उपयोग करते हैं। नाभिकीय रिएक्टर में निम्नलिखित में से किसे मंदक के रूप में इस्तेमाल किया जाता है? आपका ऑप्शन है थोरियम, ग्रेफाइट, रेडियम, साधारण जल को। मंदक के रूप में किसे इस्तेमाल किया जाता है? आपका सही आंसर होगा ग्रेफाइट। ग्रेफाइट की छड़ का इस्तेमाल मंदक के रूप में किया जाता है नाभिकीय रिएक्टर में। मंदक का उपयोग क्यों किया जाता है? क्योंकि रिएक्टर में जो नाभिकीय विखंडन होता है उसमें न्यूट्रॉन जो होता है उसकी बमबारी की जाती है और न्यूट्रॉन, एक न्यूट्रॉन के टूटने से ये एक श्रृंखला अभिक्रिया प्रारंभ हो जाता है, एक सीरीज ऑफ रिएक्शन प्रारंभ हो जाता है। और अगर न्यूट्रॉन को खींचा ना जाए वहाँ से तो फिर यह अनकंट्रोल्ड नाभिकीय विखंडन होने लगेगा। इसी को कंट्रोल करने के लिए मंदक का इस्तेमाल किया जाता है और नाभिकीय रिएक्टर में मंदक के रूप में ग्रेफाइट का इस्तेमाल किया जाता है। भारत में प्रचुर मात्रा में उपलब्ध महत्वपूर्ण नाभिकीय ईंधन क्या है? मीन्स नाभिकीय ईंधन, नाभिकीय रिएक्टर में जैसे यूरेनियम का इस्तेमाल किया जाता है, थोरियम का इस्तेमाल किया जाता है, प्लूटोनियम का इस्तेमाल किया जाता है, ये इसी से नाभिकीय विखंडन अभिक्रिया होती है। तो आपसे वही पूछा गया है कि नाभिकीय रिएक्टर में नाभिकीय ईंधन के रूप में भारत में सबसे प्रचुर मात्रा में कौन सा तत्व है? Uranium, thorium, iridium, plutonium. आपका सही आंसर होगा थोरियम। भारत में प्रचुर मात्रा में थोरियम पाया जाता है, जबकि अगर हमें यूरेनियम की आवश्यकता होती है तो हम ऑस्ट्रेलिया से उसे खरीदते हैं।
गांधी जी ने किस आंदोलन के दौरान करो या मरो का नारा दिया था? असहयोग आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन, चंपारण सत्याग्रह। मैं आपको बता दूं, यहाँ पे आपका सही आंसर होगा भारत छोड़ो आंदोलन। 8 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन की प्रारंभ किया गया। इसमें गांधी जी ने करो या मरो का नारा दिया। महात्मा गांधी द्वारा प्रकाशित समाचार पत्र इंडियन ओपिनियन निम्न में से किस भाषा में नहीं प्रकाशित होता है? इंडियन ओपिनियन डिफरेंट भाषाओं में प्रकाशित होता था, उसमें से पूछा गया है आपसे कि किस भाषा में नहीं प्रकाशित होता था? गुजराती, तमिल, हिंदी, बंगाली। तो आपका सही आंसर होगा बंगाली। ये बंगाली भाषा में इंडियन ओपिनियन पब्लिश नहीं होता था, बाकी गुजराती, तमिल, हिंदी इन सभी भाषाओं में पब्लिश होता था। डिगबोई, बरौनी, बीना शहर निम्न में से किसके लिए प्रसिद्ध है? डिगबोई जो कि असम में है, बरौनी बिहार में है, बीना शहर ये सभी किस के लिए प्रसिद्ध है? तेल शोधक संयंत्र के लिए, कोयले सोने की खान के लिए, कोयले की खान के लिए, परमाणु ऊर्जा संयंत्र के लिए। आपका सही आंसर होगा तेल शोधक संयंत्र के लिए ये तीनों प्रसिद्ध है। निम्न में से कौन सा वन्यजीव अभ्यारण्य और राष्ट्रीय उद्यान असम में स्थित नहीं है? मीन्स असम में इनमें से कौन सा नहीं है? Nameri national park, Kaziranga national park, Gorumara national park, Pobitora वन्यजीव अभ्यारण्य। आपका सही आंसर होगा गोरुमारा नेशनल पार्क, यह असम में नहीं है। बाकी सभी नामेरी, काजीरंगा और पोबितोरा ये सारे के सारे वन्यजीव अभ्यारण्य या राष्ट्रीय उद्यान असम में स्थित हैं। काजीरंगा किसके लिए फेमस है? ये एक प्रसिद्ध क्वेश्चन है। एक सिंह के गेंडा के लिए काजीरंगा प्रसिद्ध है। इटालियन हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट किस नदी पर है? देहांग नदी, कामेंग नदी, दिबांग नदी, सुबनगिरी नदी। ये सभी नदियों के नाम हैं, उत्तर पूर्व की नदियां हैं। तो आपको बताना है Italian hydroelectric power project जो है यह किस नदी पर स्थित है।
आपका सही आंसर होगा दिबांग नदी। या ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है। दिहांग तथा दिबांग ये ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है और इस पर इटालियन हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट स्थापित है। ग्रामोद्योग विकास योजना किस मंत्रालय की योजना होती है? ग्रामोद्योग स्मॉल जो गांव का जो उद्योग होता है, छोटे-छोटे उद्योग, उसके विकास की योजना किस मंत्रालय की योजना होती है? कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्रालय, सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्योग मंत्रालय, ग्रामीण विकास मंत्रालय, नीति आयोग। देखिए ऑप्शन कितना क्लोजली दिया हुआ है ऊपर का तीन, लगता है इसमें से किसी भी मंत्रालय में हो सकता है, बट इसका करेक्ट आंसर आपको जानना है। आपका सही आंसर होगा सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्योग मंत्रालय, small medium and micro, micro small and medium enterprises, S M S M S M E, micro small and medium enterprises, M S M E. Mullaperiyar बांध कहाँ स्थित है? केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र। मुल्ला पेरियार बांध केरल में स्थित है। नई शिक्षा नीति 2020 किसे प्रतिस्थापित करके बनाया गया? यह तो आपके लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनेगा, क्योंकि अभी हाल में ही न्यू एजुकेशन पॉलिसी एनईपी लाया गया 2020, जिसमें बहुत सारे चेंजेज चेंजेज किए गए। तो आप मेरे वीडियो को देख सकते हैं न्यू एजुकेशन पॉलिसी के लिए, तो अभी अब प्लेलिस्ट में है। तो मैं अभी अभी आपका क्वेश्चन है कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 ने किस पुराने शिक्षा नीति को परिवर्तित कर किया? तो शिक्षा नीति 1972, शिक्षा नीति 1978, शिक्षा नीति 1986, शिक्षा नीति 1996 को चेंज किया। तो शिक्षा नीति 1986 को चेंज किया न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 ने। कितने साल के बाद? तो ये आपके लगभग हो जाएंगे छत्तीस, थर्टी सिक्स ईयर्स के बाद इसको चेंज में लाया गया। नागार्जुन सागर श्रीशैलम टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? नागार्जुन सागर श्रीशैलम टाइगर रिजर्व, ये कंबाइंड नाम है, आप इसे अलग करके मत पढ़िए। ये किस राज्य में स्थित है? आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना, तमिलनाडु। आपका सही आंसर होगा आंध्र प्रदेश और तेलंगाना, ये दोनों का ही कंबाइंड रूप से है Nagarjuna Srisailam tiger reserve. Blue poppy कहाँ पाया जाता है?
ये एक तरह का वनस्पति है ब्लू पॉपी, और ये उत्तराखंड के कुमाऊं से लेकर कश्मीर तक पाया जाता है। ये एक फूल है, बहुत ही फेमस फूल होता है ब्लू पॉपी। आजकल फिर से ये देखा गया है। तो ये उत्तराखंड के कुमाऊं से लेकर कश्मीर तक फैला हुआ है। इस्तांबुल कन्वेंशन क्या है? इस्तांबुल कन्वेंशन क्या है? महिलाओं का राजनीतिक समूह, महिलाओं एवं घरेलू हिंसा के विरुद्ध रोकथाम के लिए परिषद, एशिया एवं यूरोप के बीच आर्थिक समझौता, महिलाओं का स्वयं सहायता समूह। इसमें से आपको ऑप्शन चूज करना है। देखिए, जिस तरह से आपसे पूछा जाता है जेनेवा कन्वेंशन किसके लिए फेमस है, तो आप मुझे बताइए जेनेवा कन्वेंशन किस चीज़ के लिए फेमस है, आप कमेंट करके मुझे बताइए। तो यहाँ पे आपका क्वेश्चन था इस्तांबुल कन्वेंशन। तो इस्तांबुल कन्वेंशन जो है वो महिलाओं एवं घरेलू हिंसा के विरुद्ध रोकथाम के लिए एक परिषद है, इस्तांबुल कन्वेंशन। पवन हंस हेलीकॉप्टर सेवा की शुरुआत हाल ही में कहाँ की गई? पवन हंस हेलीकॉप्टर सेवा की शुरुआत हाल ही में कहाँ किया गया? उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, महाराष्ट्र। आपका सही आंसर होगा उत्तराखंड। ये जो केदारनाथ का मंदिर है या फिर चार धाम की यात्रा के लिए जो लोग निकलते हैं वहाँ पे बद्रीनाथ, इन सभी चीज़ों में सहायता पहुँचाने के लिए पवन हंस हेलीकॉप्टर सेवा के का शुरू का शुरुआत किया गया था। सबरीमाला मंदिर किस नदी के किनारे स्थित है? पेरियार नदी, पंपा नदी, भरतपुझा नदी, मांडवी नदी। तो ये सबरीमाला मंदिर जो है वो पंपा नदी के किनारे स्थित है। डाम्फा टाइगर रिजर्व कहाँ स्थित है? असम, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मिजोरम। ये एग्जाम के पूछे गए क्वेश्चंस हैं, इसलिए आप इन सभी को एक बार में अगर आपको समझ में ना आए तो आप दोबारा मेरे वीडियो को देखिए, बट इसे आप मगअप कर लीजिए क्योंकि ये एग्जाम में ज़रूर आएगा। डाम्फा टाइगर रिजर्व जो है वो मिजोरम में स्थित है। किसी अर्थव्यवस्था की रहन सहन के स्तर को किससे मापा जाता है? देखिए, एक होता है प्रति व्यक्ति आय, और जिससे हम लोग आदमी कितना कमा रहा है उसकी अर्थव्यवस्था का क्या कंडीशन है इसे मापते हैं। यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि किसी अर्थव्यवस्था की रहन सहन के स्तर को किससे मापा जाता है? तो कुल आय, सकल घरेलू उत्पाद, राष्ट्रीय आय या प्रति व्यक्ति आय।
आपका सही आंसर होगा प्रति व्यक्ति आय। इसके द्वारा हम अर्थव्यवस्था के रहन सहन के स्तर को मापते हैं, पर कैपिटा इनकम। इससे हमें ग्रोथ का भी पता चलता है कि कौन सा राज्य कितना ग्रोथ कर रहा है। इसमें हर एक पहलू को देखा जाता है, शिक्षा को देखा जाता है, हेल्थ को देखा जाता है, प्रत्येक आदमी की इनकम कितनी है उसको देखा जाता है और तब प्रति व्यक्ति आय फिक्स किया जाता है। राष्ट्रीय आय की गणना किसके द्वारा किया जाता है? प्लानिंग कमीशन, केंद्रीय सांख्यिकीय विभाग, RBI, reserve bank of India या फिर वित्त विभाग के द्वारा। राष्ट्रीय आय की गणना किसके द्वारा किया जाता है? ये एक फेमस क्वेश्चन है, मीन्स अर्थव्यवस्था का ये एक फेमस क्वेश्चन है। आपको मैं बता दूं, केंद्रीय सांख्यिकीय विभाग C S O, central statistics organisation, इसके द्वारा राष्ट्रीय आय की गणना की जाती है। प्रति व्यक्ति आय को निकालने के लिए राष्ट्रीय आय को किससे भाग दिया जाता है? पहले आप राष्ट्रीय आय निकाल लीजिए, फिर उसको किसी चीज़ से भाग देने पर हमें प्रति व्यक्ति आय आता है। तो कुल जनसंख्या से भाग देने पर, कुल कार्यरत जनसंख्या से भाग देने पर, क्षेत्र जो एरिया है उससे भाग देने पर, या फिर पूंजी की मात्रा से भाग देने पर, किससे भाग देने पर प्रति व्यक्ति आय निकलता है? देखिए सिंपल सी बात है, ऐसे भी आप समझ सकते हैं कि टोटल राष्ट्रीय आय में किस चीज़ से भाग दिया जाए कि एक व्यक्ति का आय निकले। तो टोटल राष्ट्रीय आय में टोटल राष्ट्र के लोगों का होगा, तो राष्ट्र की जनसंख्या से अगर हम भाग दे देंगे तो वो प्रति व्यक्ति आय निकलेगा। तो यहाँ पे सही आंसर होगा कुल जनसंख्या से भाग देने पर राष्ट्र प्रति व्यक्ति आय निकाला जाता है। तो अनुच्छेद 136 का संबंध किससे है? संसदीय विशेषाधिकार से, विशेष अनुमति याचिका से, एसएलपी, और उसके बाद उच्चतम न्यायालय द्वारा राष्ट्रपति को दिए गए परामर्श से, कॉलेजियम प्रणाली से। यहाँ पे आपका सही आंसर होगा विशेष अनुमति याचिका एसएलपी। 136 में एसएलपी के बारे में डिटेल में बताया गया है। गरुड़ शक्ति सैन्य अभ्यास आयोजित होता है किस किस देशों के बीच में गरुड़ शक्ति सैन्य अभ्यास आयोजित होता है? Bharat France, Bharat Sri Lanka, Bharat Indonesia, Bharat Oman. आपका सही आंसर होगा भारत और इंडोनेशिया के बीच के जो अभ्यास होता है, सैन्य अभ्यास होता है, उसे गरुड़ शक्ति सैन्य अभ्यास कहा जाता है।
हाल ही में प्रदूषण के कारण चर्चा में रहा नाग नदी का उद्गम स्थल है। हाल ही में चर्चा में रहा नाग नदी का उद्गम स्थान क्या है? अरावली पहाड़ी, लावा पहाड़ी, मिकिर पहाड़ी, अमरकंटक पहाड़ी। आपका सही आंसर होगा लावा पहाड़ी। ये नाग नदी जो है ये लावा पहाड़ी से निकलती है। इस्तांबुल कन्वेंशन का संबंध किससे है? फिर से ये क्वेश्चन रिपीट हो गया, इसका आंसर होगा महिलाओं के विरुद्ध हिंसा रोकने से संबंधित होता है। रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया किस मंत्रालय के अधीन कार्य करता है? रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया, जहाँ पे आप अपनी ज़मीन रजिस्ट्री करवाने के लिए जाते हैं, या फिर आप अपने मैरिज ब्यूरो जो मैरिज रजिस्ट्री लव मैरिज करते हैं, या फिर आपको अगर कोर्ट मैरिज करना है तो जहाँ पे जाके आप रजिस्ट्रेशन करवाते हैं उसे ही रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया कहा जाता है। तो यह किस मंत्रालय के अंतर्गत कार्य करता है? मानव संसाधन विकास मंत्रालय, स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय, गृह मंत्रालय। आपका सही आंसर होगा गृह मंत्रालय। रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया गृह मंत्रालय के अंतर्गत कार्य करता है। Overdraft saving the Indian saver नामक नई पुस्तक किसके द्वारा जारी किया गया था? रघुराम राजन, उर्जित पटेल, शक्तिकांत दास, अरविंद पनगड़िया। ये अर्थव्यवस्था पे लिखी गई एक पुस्तक है। मोदी के जितने भी साल थे उनके बारे में क्या लॉस हुआ, क्या नोटबंदी पे क्या हुआ नहीं हुआ, इसी सब के बारे में लिखा गया बुक है overdraft saving the Indian saver. इसे उर्जित पटेल ने लिखा था। करेवा प्रसिद्ध है चाय बगान के लिए, कॉफ़ी बगान के लिए, केसर की खेती के लिए, रबर की खेती के लिए। आपका सही आंसर होगा केसर की खेती के लिए करेवा प्रसिद्ध है और यह जम्मू कश्मीर का एक एरिया है। हरा सोना क्रांति, ग्रीन गोल्ड रिवॉल्यूशन निम्न में से किससे संबंधित है? आप जरा वर्ड पे गौर कीजिएगा, आप खुद इसका आंसर दे सकते हैं। हरा सोना क्रांति, वनीकरण कार्यक्रम, पवन टरबाइन, बम्बू पे, सौर पैनल पे। देखिए मेरा मोटो यहाँ पे आपके नॉलेज को जज करना नहीं है, आपको कुछ सिखाना है। इसीलिए मैं जो ऑप्शन देता हूँ वो सिंपल सा ऑप्शन देता हूँ जिससे आप आंसर तुरंत ही क्लिक कर सकें। तो हरा सोना क्रांति जो होता है वो बम्बू की खेती से संबंधित होता है, बांस की खेती से संबंधित होता है।
कर्क रेखा भारत में निम्नलिखित में से किस राज्यों से होकर गुजरती है? तो इसका एक ट्रिक भी फेमस होता है, मित्र, एम मित्र, तो मिजोरम, त्रिपुरा पर पश्चिम बंगाल, राजस्थान, गमछा गुजरात, मो से मिजोर मणिपुर और झार झारखंड, ये पूरा है मित्र पर गमछा झार। इसका फुल इसका मतलब क्या बोले, वो शॉर्ट ट्रिक लोग याद करते हैं। अगर आप हिंदी भाषी हैं तो आपको ये अवश्य समझ में आया होगा, मित्र पर गमछा झार, झार से झारखंड। तो इस तरह से ये पूरा है। तो कर्क रेखा भारत के किन राज्यों से होकर गुजरती है? आपका सही आंसर यहाँ पे आपको देना है। तो आपका सही आंसर होगा one two and three, Gujarat, Rajasthan और छत्तीसगढ़ से होकर कर्क रेखा भारत से गुजरती है। बहुउद्देशीय अंतर्राज्यीय सिंचाई परियोजना पोलावरम परियोजना किस नदी पर है? कावेरी, गोदावरी, कृष्णा, महानदी। तो पोलावरम प्रोजेक्ट जो है वो गोदावरी नदी पर स्थित है। यह एक बहुउद्देशीय अंतर्राज्यीय सिंचाई परियोजना है। निम्नलिखित में से कौन से एक ठंडे महासागरीय जलधारा नहीं है? देखिए, दो तरह की महासागरीय जलधाराएं होती है, एक गर्म जलधाराएं होती है, एक ठंडी जलधाराएं होती है। आप जानते हैं विषुवत रेखा के पास से जो जलधाराएं निकलती है वो गर्म जलधाराएं होती है, और जो दोनों पोल पे नॉर्थ या फिर साउथ पोल, वहाँ से जो जलधाराएं निकलती है वो ठंडी जलधारा होती है। तो आपसे यहाँ पे क्वेश्चन किया गया है, निम्न में से कौन सी एक ठंडी महासागरीय जलधारा है? कैलिफोर्निया धारा, कनारी धारा, सोमालियन धारा, सुसीमा धारा। तो यहाँ पे जो है सुसीमा धारा वह एक ठंडी महासागरीय जलधारा नहीं है। इसका मतलब सुसीमा धारा जो है वो गर्म जलधारा ज, ज, महासागरीय जलधारा है। बाकी कैलिफोर्निया धारा, कनारी धारा, सोमालियन धारा, ये सभी के सभी ठंडी महासागरीय जलधाराएं हैं। पृथ्वी के वायुमंडल में प्रचुरता के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा गैस दूसरे स्थान पर आता है? ये तो एक बहुत ही आसान क्वेश्चन है आपके लिए।
आपका सही आंसर होगा ऑक्सीजन। आप जानते हैं 78% के लगभग नाइट्रोजन होता है और 21 के परसेंट के लगभग ऑक्सीजन होता है। तो पृथ्वी के वायुमंडल में दूसरी सबसे अधिक मात्रा में विद्यमान गैस जो होता है वह ऑक्सीजन होता है। बिग इंच पाइपलाइन के द्वारा क्या प्रवाहित होता है? तो बिग इंच पाइपलाइन के द्वारा क्या प्रवाहित होता है? दूध, पेट्रोलियम, गैस, जल। आपको इसमें से आंसर देना है। तो बिग इंच पाइपलाइन के द्वारा पेट्रोलियम प्रवाहित होता है। पेट्रोलियम जैसे डिगबोई में तेल शोधक कारखाना है असम के, अब वहाँ से आसपास के एरिया में या फिर कहीं भी जो पेट्रोलियम पदार्थ सप्लाई होता है वो एक पाइप के माध्यम से हाई प्रेशर पे उसे एक जगह से दूसरे जगह भेजा जाता है। तो उस पाइप का नाम ही बिग इंच है, जिससे पेट्रोलियम पदार्थ सप्लाई होता है। निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा लहासा को लद्दाख से जोड़ता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आपको वो पास का नाम बताना है जो लहासा को लद्दाख से जोड़ता है। लानकला पास, बुर्जिला पास, बाबूसर ला पास एंड खैबर दर्रा, खैबर पास लहासा को लद्दाख से जोड़ता है। आपका सही आंसर होगा लानकला पास, यह लहासा को लद्दाख से जोड़ता है। बुमला का संबंध किससे है? यह किस किस प्रदेश को जोड़ता है? बुमला पास अपनाचल नहीं है, अरुणाचल प्रदेश को म्यांमार से जोड़ता है, अरुणाचल प्रदेश को तिब्बत से जोड़ता है, अरुणाचल प्रदेश को भूटान से जोड़ता है, नागालैंड और म्यांमार को जोड़ता है बुमला पास। जैसे आपने अभी पढ़ा लानकला पास लहासा को किससे जोड़ता है? लद्दाख से जोड़ता है। उसी तरह बुमला पास जो है यह किसको किससे जोड़ता है? तो बुमला पास अरुणाचल प्रदेश को तिब्बत के साथ जोड़ता है। निम्नलिखित में से कौन एक टाइगर रिजर्व नहीं है? आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, सरिस्का, बुक्सा, इंद्रावती, गिर राष्ट्रीय उद्यान। इसमें से कौन सा एक टाइगर रिजर्व नहीं है? आपका सही आंसर होगा गिर राष्ट्रीय उद्यान। आप जानते हैं गिर के जो शेर होते हैं, एशियन लायंस जो होते हैं वो बहुत ही फेमस होते हैं और ये लायंस के संरक्षण के लिए एक पार्क है। जबकि आपसे यहाँ पे पूछा गया है टाइगर के संरक्षण के लिए कौन सा रिजर्व नहीं है, तो यही आपका सही आंसर होगा गिर राष्ट्रीय उद्यान। बाकी सरिस्का, बुक्सा और इंद्रावती ये सारे के सारे टाइगर रिजर्व के स्थान हैं।
निम्न में से कौन सा रामसर क्षेत्र के अंतर्गत शामिल नहीं है? आपको मैं बता दूं, रामसर वेटलैंड क्षेत्र वैसा एरिया होता है, वो रामसर का जो, जो भी साइट होता है वो वेटलैंड एरिया होता है, जहाँ पे पानी का जमाव होता है, वैसे जगहों को रामसर साइट के अंतर्गत रखा जाता है। तो आपसे पूछा गया कौन सा झील जो है या कौन सा जगह जो है वह रामसर साइट के अंतर्गत नहीं है। डल झील, वुलर झील, समसपुर पक्षी अभ्यारण्य, दीपोर बील। आपका सही आंसर होगा डल झील। यह रामसर साइट नहीं है क्योंकि यह वेटलैंड नहीं है। तो डल झील को छोड़ के वुलर झील जो है वो भी है, समसपुर पक्षी अभ्यारण्य और दीपोर बिल, ये सारे रामसर साइट्स हैं, जबकि डल झील रामसर साइट्स के अंतर्गत नहीं आता है। निम्न में से कौन सा हाथी संरक्षण से संबंधित नहीं है? काजीरंगा, पेरियार, अन्नामलाई, केवलादेव। आपका सही आंसर होगा केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान, जिसे घाना पक्षी अभ्यारण्य भी कहा जाता है। और यह भरतपुर, भरतपुर या घाना, मैं कंफ्यूज कर रहा हूँ, आप जरा देख लीजिएगा। भरतपुर, शायद भरतपुर पक्षी विहार भी कहा जाता है केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान को। और यह चूँकि पक्षी का है तो यह हाथी संरक्षण का जगह नहीं है। बाकी हाथी संरक्षण का जगह काजीरंगा, पेरियार और अन्नामलाई है। काई और लाइकेन पाए जाते हैं रेगिस्तानी वनस्पति में, उच्च कटिबंधीय सदाबहार वन में, टुंड्रा वनस्पति में, इनमें से कोई नहीं। तो काई और लाइकेन टुंड्रा वनस्पति में पाए जाते हैं। निम्न में से कौन एक भारत का राष्ट्रीय जलीय प्राणी है? तो राष्ट्रीय जलीय प्राणी जो है वो खारे पानी का मगरमच्छ, ऑलिव रिडले टर्टल, गंगा की डॉल्फिन या घड़ियाल। आपको इसका सही आंसर देना है। आपका सही आंसर होगा गंगा का डॉल्फिन। गंगा का जो डॉल्फिन है वही एक राष्ट्रीय जलीय प्राणी है। भारत गुप्तों की आधिकारिक भाषा क्या थी? गुप्त राजवंश पे मैंने एक अलग से वीडियो भी बनाया है, फुल डिटेल में उसके शासकों तथा उसके प्रशासनिक व्यवस्था को कवर किया है, आप उस वीडियो को देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में है। गुप्तों की आधिकारिक राजभाषा क्या थी? प्राकृत, मैथिली, पाली, संस्कृत। आपका सही आंसर होगा संस्कृत। गुप्त राजवंश के जितने भी शासक थे उन्होंने संस्कृत को बढ़ावा दिया था, तो गुप्तों की आधिकारिक भाषा संस्कृत थी। बायोगैस में कौन सी गैस की मात्रा सबसे अधिक प्रतिशत में है? Carbon dioxide, methane, hydrogen sulphide and moisture.
आपका सही आंसर होगा मीथेन। बायोगैस जो भी कहे जाते हैं उसमें उसका मुख्य घटक मीथेन होता है। मैंग्रोव वनों के संदर्भ में सही कथन है, यह वन केवल खारे पानी में ही बना सकते हैं, बांस और नारियल मैंग्रोव वन के वनस्पति नहीं हैं। दो कथन दिए गए हैं, आपको सही आंसर चूज करना है। आपका सही आंसर होगा केवल एक, यही सही कथन है, क्योंकि मैंग्रोव वन जो होते हैं वो खारे पानी में ही हो सकते हैं, जबकि बांस और नारियल मैंग्रोव पेड़ के अंतर्गत नहीं आता है। सुंदरी पेड़ जो होता है, जो सुंदरवन का डेल्टा अभी पश्चिम बंगाल के आसपास है, उसमें बा ये सुंदरी पेड़ जो होते हैं जिनकी जड़ें लाल होती है, वो पेड़ मैंग्रोव वन में पाए जाते हैं। निम्न में से किस पारिस्थितिकी तंत्र में शुद्ध प्राथमिक उत्पादकता सबसे अधिक होती है? शुद्ध प्राथमिक उत्पादकता कहने का मतलब जो हमारे पेड़ पौधे वनस्पतियां होती है उसे ही प्राथमिक उप, उप उत्पादक कहते हैं। तो यहाँ पे आपसे पूछा गया है किस पारितंत्र में शुद्ध प्राथमिक उत्पादकता सबसे अधिक होती है? मरुस्थल, उष्णकटिबंधीय वर्षावन, महासागरों में ज्वार नदमुख। आपका सही आंसर होगा उष्णकटिबंधीय वर्षा वन, क्योंकि यहाँ पे पेड़ पौधे और वनस्पतियाँ बहुत ही संख्या में उगती है, इसीलिए यहाँ पे शुद्ध प्राथमिक उपभोग उत्पादकता की जो होती है वो अधिकता होती है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? बैरन द्वीप ज्वालामुखी एक सक्रिय ज्वालामुखी है। बैरन द्वीप लक्षद्वीप समूह में स्थित है। इंडिया में एक ही ज्वालामुखी है, बैरन ज्वालामुखी। तो आपको यहाँ पे सही आंसर देना है। आपका सही आंसर होगा सिर्फ और सिर्फ पहला सही है। बैरन द्वीप जो है वह एक सक्रिय ज्वालामुखी एक्टिव वॉल्केनो है और यह लक्षद्वीप समूह में स्थित नहीं है। सेकंड नंबर गलत है क्योंकि यह लक्षद्वीप समूह में स्थित नहीं है, यह अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में स्थित है बैरन द्वीप। राष्ट्रीय जलमार्ग के संदर्भ में कौन सा सुमेलित नहीं है? आपको ये आंसर देना है। तो राष्ट्रीय जलमार्ग एन एच वन जो है, नेशनल वाटरवे वन, ये दिल इलाहाबाद से हल्दिया के बीच में, एन एच टू सादिया से धुबरी के बीच में, एन एच थ्री कोट्टापुरम से कोल्लम के बीच में, एन एच फोर काकीनाडा से कोट्टापुरम के बीच में। आपको इसमें से चूज करना है कि कौन सा सही सुमेलित नहीं है।
जिस तरह से आप राष्ट्रीय जलमा राष्ट्रीय राजमार्ग को चूज करते हैं, उसी तरह राष्ट्रीय जलमार्ग भी आपको पढ़ना पड़ता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। आपका सही आंसर होगा एन एच फोर काकीनाडा से कोट्टापुरम, यह गलत है। तो आप मुझे बताइए कि एन एच फोर कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ है, आप मुझे कमेंट करके ये बताइए। यहाँ पे मैं आपको बता दूं एन एच वन सही है, इलाहाबाद से हल्दिया तक फैला हुआ है। एन एच टू सादिया से धुबड़ी तक, कहीं धुबड़ी या धुबड़ी भी लिखा मिलेगा तो सादिया से धुबड़ी तक फैला हुआ है N H two. N H three भी सही है, कोट्टापुरम से कोल्लम के बीच में फैला हुआ है, जबकि एन एच फोर गलत लिखा हुआ है। तो आप मुझे कमेंट करके बताइए कि एन एच फोर कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ है। ये आपका आज भर के लिए इतना ही, मिलते हैं प्रैक्टिस सेट सिक्स के साथ अगले वीडियो में।